पाहिलासता अपला कि जे BMS सा प्रावेट कॉलेज लक्षाद गया BMS only for private college only for private college जो 15 टक्के जो कोटा आसतो या 15 टक्के कोटा state of महराष्टर ये तेंचा लेवलोरती या ठीका नी भुरून गेता सता तर तो आच्छा डेट पसने या ठीके नी registration process सार्टी start जालेला है या ठीका नी पाहिलासता बारा आकरा 2022 पसना 16 आकरा 2022 या डेट्स मदे विद्धार्त आनना अपला registration कोरून गेता आहे ठीक है तर आता registration करें से तर विद्धार्त आले confusion जाले अल्या ठीका ने अपले 85% कंपल्सरी आहे का ठीक है तर या प्रोसेस मदे जे विद्धार्त रेइस्टेशन करना रहे यांचा साथे एक महत्वाची गोस्ट है कि जर आपले मार्स खूपस लो आसतील आने अपली आठीका ने जर पेइंग एपसिटी आसिल मैंज आपन प्राइवेट कोलेज चा पू प्रा प्राइवेट कोलेज ठीक है अचीँ दॉडेस्टेशन कोले या चांसलीं चीए 2000 वेगडी रेजिस्टेशन फीस पेड कुरुन अपला या प्रोसेस मते पाटिसेपेड कराया साथ लक्षाद गया यह ठीकानी फक्त BMS जी प्राइवेट कॉलेज है भी हमस प्राइवेट प्राइवेट कॉलेज है यह साथ है अपला पार्टीपेट साथ ही दोन हादर रुपए वेगडी फीस पेड कराव लागना रहा त्यानांतर सर विद्धरतला डाकुमेट्स अपले अप फॉर्म कंप्लेट के लाए अपला महा सीटी सेलच तरह अशी तोज फॉर्म आसनार है तेस्ट अपलेल अपलेल अठीकनी डाकुमेट्स लागनात वेगडे के डाकुमेट्स लागनार नाही है त्यानांतर सर्व विद्धरतले ची आठीकनी प्रोविजनल मिरिट लिस्ट ह ना रहे भ्रोस प्रोरभीजिय हए क्रवडी पंतर अ संगे या थीकर से प्लेकेश्न करव। मनगे या था था थीकरन प्रावट कोली चिन था कि प्रावयवेट कोली partie करा मिनना रहे नहीं अपली रजिस्ट्रेशन प्रोसेस से वेगल अपली रजिस्ट्रेशन प्रोसे से वेगल रजिस्ट्रेशन प्रोसे से वेगल अपली रहार धिस्ट्रेशन प्रोसे से वेगल्य रजिस्ट्रेशन प्रोसे से वेगल रहा हैं जाए विद्धधर डेना स्टेट कोटलेज मुरू शकत नहीं यह पर दो टोनी प्रोसेस डिफ्रेंट सब्सक्राइब त्या डिफ्रेंट काई है इंपोर्टन तहीं मी तुम्हाला पुडचे वीडियो में करना से पात्र असनार आए त्यार नंतर Candidate already registered State counseling मनझे ुआ विद्ध्यारती तर State counseling में रेस्टेशन किला तो विद्ध्यारती या counseling में सुधा All-India counseling में सुधा registration करू शक्तू ठीक है पण या ठीका है एक महत्वा चारूल है Candidate या बाकी चे जी रूल से है ते त्या अठीक है इंपोर्टन नहीं ते र क्राइटरिया पर महित्तेज है पनि या ठीकानी कैंडिडेट हु आर अलाउटेड इन बोथ कोटा स्टेट कोटा एज वेल एज ओल इंडिया कोटा मजर्स अन्थर स्टेज पनि या ठीकानी कैंडिडेट अलाउटेड आते टाइम तुमी रिपोर्टिंग करू शकनार नहीं यह थे लक्सऑत रहुदेड तया मुझत तुम्माला कुटली एका सीट जॉइन करेज अन् तया नंतर सेब नंबर्च अखुप इंपोर्टन पोइं है candidate allotted and joined all india quota seat in round two are not eligible for future counselling है खूब important point है जर विद्ध्यारत ले आठीकाने round two मदे seat allotted जाली all india quota सटी तर विद्ध्यारते जे future process है hsat तो eligible runner नहीं है तर विद्ध्यारते ने आठीकाने खूब carefully information गे चाहे और खूब carefully आठीकाने form feeling करें चाहे और आप लेला जे प्रावेट कोट आतना जे college आठीकाने भर्ना योग्यास नरे चॉइस फिलिंग कशी करें चे या बद्धिली में तुम्हाला समपूर्ण महाईती देखले तर नेक्स्ट विद्ध्यारते तुम्हाला में या